तो गाइस चलिए आज एक चैलेंज करते हैं यार। आज देखते हैं कि 700-800 रुपये कमाने में मुझे कितना टाइम लगता है और काम भी मेरे पास ठीक ठाक है। तो चलिए देखते हैं कितने टाइम में हम 700-800 रुपये आज कमा लेते हैं। So hello guys, good morning. आ गए हैं सुबह सुबह भैया के पास, नया माल आ गया बिल्कुल फ्रेश। तो गाइस पहला जो चक्कर है वो हमारा 15 कट्टों का आने वाला है, उसके बाद 25 कट्टा और है और साथ में ये चैनल लेके जाना है और उसके बाद एक चक्कर और है। तो गाइस मजा आ जाएगा यार, वीडियो पर बने रहे। तो चलिए फटाफट लोड करते हैं यार। तो गाइस देखिए लोड हो चुका है यार और इसके बाद एक 25 कट्टों का वो भी चक्कर है। तो गाइस चलिए फटाफट ये माल जहाँ पे जाना है वहाँ पे उतारेंगे, फिर यहीं आपसे आके मिलेंगे। सो गाइस ये देखिए यार, भाई ने आके और भी सामान डाल दिया है। ये देखिए, ये इसको चैनल पत्ती बोलते हैं। ये गाइस जो सीलिंग होता है घर में, जो सीलिंग टंगती है छत पे, उसके काम आता है। और ये देखिए पीछे ये माल लदा हुआ है। तो गाइस चल पड़े हैं यार और चलिए फटाफट चलते हैं और माल छोड़ के वापस इस दुकान में आके फिर आपसे मिलते हैं। सो गाइस फाइनली जहाँ 25 कट्टा माल लेके गया था वहाँ यार बहुत जल्दी पहुँचना पड़ा, क्योंकि भैया यार बार बार मुझे कॉल कर रहे थे कि जल्दी आओ जल्दी आओ। और जिसका सामान था वो भी बहुत ज़्यादा फ़ोन कर रहे हैं, जो मालिक साहब हैं वो भी बहुत ज़्यादा भैया के पास कॉल कर रहे हैं। इसीलिए यार बहुत जल्दी मुझे काफ़ी स्पीड में गया और काफ़ी स्पीड में यार ये देखिए सारा सामान उतार के और काफ़ी स्पीड में भी दुकान में जाऊंगा, फिर वहाँ भी जाके जल्दी जल्दी लोड करके उसके बाद यार साइड पे फटाफट पहुँचना है। तो गाइस चलिए चलते हैं यार, फिर वहाँ जाके आपसे मिलते हैं।
सो फाइनली गाइस ये देखिए आके फटाफट यार 25 कट्टा लोड कर लिए हैं। और ये है देखिए चैनल है, प्योर स्टील का है यार। और आज काफ़ी ज़्यादा लोड है यार, 25 कट्टा माल है, 25 केजी के 25 कट्टे हैं। और ये करीब 70 किलो के आसपास है। और अंदर एक जाली भी है। और गाइस फटाफट जाना पड़ेगा यार, क्योंकि बार बार कॉल आ रहा है यार। तो चलिए फटाफट चलते हैं और वहाँ जाके आपसे मिलते हैं। तो गाइस आज मैं यार काम पे आया था 11 बजे, क्योंकि थोड़ा लेट हो गया था, घर से कुछ सवारी लेके आना था, इसलिए 11 बजे करीब मैं घर से निकला। तो गाइस जो फर्स्ट चक्कर था वो मेरा 11 बजे ही लगा और अभी टाइम हो रहा है पूरा पूरा 1 बज गया है। और ये हम अपना देखिए सेकंड चक्कर लेके आ चुके हैं और बस साइड पे पहुंचने वाले हैं। ये रहा रास्ता, थोड़ा सा आगे जाके ही वो साइड है। सो गाइस अभी तक का अगर मैं कमाई की बात करूं तो 3 और 2 5, 500 रुपये हमने कमा लिया है। और देखते हैं अभी भी थोड़ा टाइम है यार, कितना कमा पाते हैं। तो गाइस यार वीडियो पर बने रहना। <laughs> आज ये जो चैलेंज है इससे पहले मैंने अभी तक किया नहीं है और शायद यूट्यूब में मेरे से पहले कोई कर रहा होगा। तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करना। तो चलिए साइड पे चलते हैं और फटाफट जो ये माल है ये उतारेंगे और देखेंगे कि और कोई चक्कर है कि नहीं। जहाँ तक ये सामान मैं जहाँ लेके जा रहा हूँ वहाँ पे एक और चक्कर होगा, क्योंकि यार शटरिंग भी लाना होगा। तो देखते हैं वो चक्कर आज लग पाता है कि नहीं। भैया ने अगर मना कर दिया तो नहीं लगाएंगे, कल लगाएंगे। अगर उनने बोला कि हाँ आज शटरिंग आएगा तो शटरिंग भी लाएंगे, और अगर कुछ काम नहीं हुआ तो फिर लास्ट में सवारी ढोएंगे। तो गाइस वीडियो पर बने रहे यार, मज़ा आने वाला है। सो फाइनली गाइस देखिए ये रहा साइड यार, और जो चैनल पति था वो तो हमने उतार लिया। अब बारी है पीओपी की। ये देख लीजिए मेरी हालत, और जब उतार लूँगा तब देखना मेरी हालत, पूरे कपड़े गंदे हो जाते हैं यार। ये देखिए। चलिए यार फटाफट उतार लेते हैं, फिर नेक्स्ट चक्कर पे चलेंगे।
सो फाइनली गाइस देखिए पूरा E rickshaw खाली कर दिया हमने। और गाइस इसके बाद अब शटरिंग लेने जा रहे हैं। तो गाइस शटरिंग करीब 2 से 3 किलोमीटर दूर से लाना है और थोड़ा सा डर लग रहा है। चलिए कोई बात नहीं, डरेंगे तो काम कैसे करेंगे यार। तो गाइस वीडियो पर बने रहे, लास्ट में बताऊंगा कि आज मैंने कितना पैसा कमाया। तो फाइनली गाइस हम अपना लास्ट चक्कर लेके भी आ चुके हैं यार। और गाइस इसमें 8 चाली है और 14 बल्ली है। और गाइस बता दूं 11 बजे मैं काम पे निकला था और अभी बज रहे हैं 3 बज गए अभी। तो गाइस 4 घंटा हो गया मुझे काम करते करते। और गाइस 4 घंटे में मैंने यार अभी 700 रुपये कमा लिया है। और गाइस जो फर्स्ट चक्कर मैंने लगाया था उसके 200 रुपये मिले थे। और जो अभी 25 कट्टा पीओपी लाया और जो चैनल पत्ती लाया उसके मिले 300 रुपये। और गाइस जो ये मैं शटरिंग लाया हूँ इसके मिले मुझे 200 रुपये। तो गाइस चलिए फटाफट यार वहाँ उतारेंगे, उससे पहले मैं आपको दिखाता हूँ शटरिंग में क्या क्या लेके आया हूँ।
सो गाइज़ ये देखिए यार <laughs> इसमें 7-8 जाली है और 13-14 बल्ली है यार। ये साइड से देखिए कैसा लग रहा है गाइस, बहुत डर लग रहा था यार लाने में, क्योंकि यार चेक इन का बहुत ज़्यादा टाइम है। ये देखिए यार यहाँ का माहौल। और ये देखिए लाल कपड़ा मैं दो दो बांध के लेके आया था क्योंकि यार कुछ ज़्यादा ही डर लग रहा था।
सो फाइनली गाइस अभी पूरा पूरा 4 बज गया है और हम चल दिए हैं अपने घर की तरफ। और गाइस मौसम देखिए यार, हमारे यहाँ ठंड पड़ना स्टार्ट हो गया है और 4 बजे ही देखिए पूरा शाम हो गया है। ये देखिए हाँ पूरा का एकदम शाम हो गया यार, और ऐसा लग रहा है कि रात जल्दी हो जाएगी। तो गाइस मैं घर के लिए निकल चुका हूँ। और गाइस बता दूँ जो मैं शटरिंग लेके गया था वहाँ पे गाइस मुझे अकेला उतारना पड़ा यार, थोड़ी मेहनत ज़्यादा हो गई। तो चलिए कोई बात नहीं, होते रहता है। और गाइस वहाँ से जैसे ही मैं चला तो मुझे आते आते 4 सवारी मिली और जहाँ उनको जाना था वहाँ का भाड़ा होता है 10 रुपये। तो गाइज़ 40 रुपये मुझे वहाँ से मिले। और गाइज़ जो मैंने लोडिंग का काम किया था वहाँ से मिले 700 रुपये। तो गाइज़ आज की कमाई हुई मेरी 740 रुपये। और कल देखते हैं कल क्या होता है। और गाइज़ यहाँ तक आपने अगर मेरी वीडियो को देख लिया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और एक प्यारा सा comment करें यार। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।